हेलो दोस्तों, welcome to main point study. I hope आप सारे के सारे ठीक हो। तो बेसिकली इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपको अपने social science के एग्जाम के अंदर किस तरीके से आंसर लिखना है, यानी आंसर फॉर्मेशन के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। और ये चीज़ है ना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं आपको समझाता हूँ कैसे, ठीक है। आपके साथ है ना लाइफ में पक्की बात है, एक ना एक बार तो ये चीज़ हुई होगी कि मान लो आपके एग्जाम में कोई पाँच नंबर का क्वेश्चन आता है, अच्छे से करके जाते हो आप उसे लर्न, आप आंसर लिखते हो, पता चलता है टीचर ने उसमें दिए साढ़े चार नंबर, ठीक है, कभी कभी चार मिलते हैं और कभी कभी तो हद ही हो जाती है, उसमें साढ़े तीन नंबर मिलते हैं। क्या आपने आंसर गलत लिखा? बिल्कुल भी नहीं, अच्छे से आप लर्न करके गए थे, एक भी, एक, एक भी लाइन के अंदर आपका क्रॉस नहीं लगा हुआ, आपका आंसर बिल्कुल टीचर ने चेक करा हुआ, बट फिर भी साढ़े तीन मार्क्स दे रखे हैं। क्या आपके आंसर में गलती है? नहीं, आपके प्रेजेंटेशन में गलती है। जाने अनजाने में ना हम कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं जिसकी वजह से हमारे आधे मार्क्स, एक मार्क्स ऐसे ऐसे कट जाते हैं, और ये आधे मार्क्स कट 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 के दस बारह मार्क्स बन जाते हैं। बहुत बार आपने देखा होगा कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो बोलते हैं कि यार हम तो अट्ठानवे का करके आए हैं, अट्ठानवे आ जाएंगे, है ना, हम हंड्रेड का मार्क्स का करके आए हैं, मेरे तो पूरे मार्क्स आएंगे। बट जब पता चलता है कि जी कितने मार्क्स आ रहे हैं तो नाइन्टी, कभी कभी तो हद ही हो जाती है, एट्टी की लाइन में मार्क्स आते हैं, जबकि वो बं-, बंदा जो है वो हंड्रेड मार्क्स का करके आया है। ऐसा क्यों हुआ कि एक एक मार्क्स, दो दो मार्क्स और मैप में तो कोई दिक्कत नहीं होती क्योंकि उसमें तो डायरेक्ट आंसर लिखा होता है जो कि उसको आता है, बट दिक्कत होती है पाँच नंबर के क्वेश्चन में। पाँच नंबर का क्वेश्चन जो बच्चा वो लिख कर आता है उसमें टीचर देती है साढ़े चार, उसमें देती है चार। टीचर की भी गलती नहीं है, गलती कहीं ना कहीं प्रेजेंटेशन में हमारी कसर छूट जाती है, और वही गलती सुधारने के लिए मैंने वीडियो बनाई है। अब I hope आपको ना मेरे को इंपॉर्टेंस ना बतानी पड़े प्रेजेंटेशन की, I hope आपको प्रेजेंटेशन की इंपॉर्टेंस समझ आ गई हो। तो इसलिए वीडियो को बहुत ध्यान से देखना, जो जो पॉइंट मैं बता रहा हूँ अच्छे से लिख लेना हो सके तो, ताकि आपको ये पॉइंट्स जो है वो याद रहे और इंप्लीमेंट करने हैं इसको, क्योंकि सिर्फ ये वीडियो देखकर ही मैं आपके दस से पंद्रह मार्क्स इंक्रीज करवा दूंगा। ठीक है जी, चलो अब पहले तो है ना आपको आंसर लिखते वक्त क्या चीज़ ध्यान में रखनी है ना, किस चीज़ पे फोकस करना है उसके बारे में मैं बता देता हूँ, और यही वीडियो का कोर है। क्या है वो चीज़? वो ये है कि आपको बेसिकली ऐसा आंसर लिखना है जो कि टीचर के लिए चेक करना ईजी हो, है ना। आप अपना कन्वीनियंस मत देखो, आप टीचर का कन्वीनियंस देखो। अब जो टीचर चेक करने वाला है उसको चेक करनी है शीट। अब जितनी बढ़िया तरीके से आप आंसर लिखोगे और उसके लिए चेक करने, चेक करना बहुत ईजी बनाओगे ना, उतने ही आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे एग्जाम में, ये गारंटीड है। अब क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना है ये सुन लो आप, ठीक है। सबसे पहली चीज़ तो आपको क्या करना है, हमेशा आंसर पॉइंट्स में लिखना है। याद रखना, गलती से भी पैराग्राफ में मत लिखना, पॉइंट्स में लिखना है। क्यों? क्योंकि टीचर के पास ऐसी नहीं है कि आप ही की शीट चेक करनी है, टीचर के पास बहुत सारी शीट होती है, बंडल के बंडल होते हैं, उन्हें चेक करने होते हैं, ठीक है। और एक शीट के आठ रुपए मिलते हैं उन्हें, तो पैसे भी बनाने अच्छे खासे। तो इसलिए टीचर के लिए कन्वीनियंट होता है कि उन, उन मतलब वो पॉइंट्स में जो है वो अच्छे से पढ़ पाती है, रीड कर पाती है। पैराग्राफ में जो होता है उन, आपको पता है ना टीचर के पास की होती है, की के अंदर जो है वो कुछ वर्ड लिखे होते हैं। अब अगर आप पैराग्राफ में लिखोगे तो वो टीचर वो वर्ड कैसे ढूंढेगी, ठीक है। उनको लगेगा यार पैराग्राफ में बच्चे ने लिखा है, इसको तो आंसर ही नहीं आता, वो टीचर कट कर देगी। आपने बेशक वो की वाले वो जो वर्ड होते हैं ना, वो बेशक अगर आंसर में लिखे भी हों आपने, तब भी टीचर को नहीं दिखेंगे क्योंकि आपने पैराग्राफ बना दिया।
तो इसलिए कभी भी पैराग्राफ में मत लिखना, एक्चुअल में पैराग्राफ में मेहनत ज़्यादा और मार्क्स कम मिलते हैं, तो इसलिए हमेशा पॉइंट्स में लिखना है। मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे कि ये आपको दिख रहा होगा एक भी आंसर है ना जो मैंने करवाए हैं। और अच्छा एक और बात बता दूं, मैं SST का हर एक चैप्टर, हर एक चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर चुका हूँ। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, गलती से भी मिस करके मत जाना, मैं आपको एक एक क्वेश्चन मैच करवा दूंगा एग्जाम खत्म होने के बाद, ठीक है। ये बात मैं बहुत अ, मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ बोल रहा हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बिल्कुल भी मत छोड़ना, मैक्सिमम चीज़ें आपको उसी में से देखने के लिए मिलेगी, ठीक है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखो सारे के सारे आंसर जो है ना पॉइंट्स में है। आंसर पॉइंट्स में क्यों लिखे, ताकि टीचर के लिए चेक करना बहुत ईजी हो जाए। आई होप ये बात आपको पता चल गई हो। चलो मैंने सारे पॉइंट लिख रखे हैं ताकि मेरे से भी कोई पॉइंट मिस ना हो, मैं भी नहीं चाहता कि आपका आधा मार्क्स भी घटे एग्जाम के अंदर, ठीक है। दूसरी चीज़ है, हमेशा इंट्रोडक्शन लाइन जरूर लिखनी है। पता है एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि यार फीचर ऑफ फेडरलिज्म बताओ, संघवाद की विशेषता बताओ। बच्चे पहले पॉइंट से शुरू हो जाते हैं कि संघवाद में दो या दो से ज़्यादा स्तर की सरकारें होती है, फेडरलिज्म में क्या होता है टू और मोर टीयर ऑफ गवर्नमेंट होती है। बच्चे रुक जाओ थोड़ा सा, पहले आपको इंट्रोडक्टर, इंट्रोडक्शन वाली लाइन लिखनी है। आपको क्या लिखना है कि feature of federalism are given below, ठीक है, या संघवाद की विशेषता नीचे निम्नलिखित है। ये लाइन जो है ना वो जरूर लिखनी है, ठीक है। अब ये लाइन, इस लाइन का फायदा क्या होता है, क्या इसके मार्क्स मिलते हैं? देखो मार्क्स मिलने की बात नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर बात होती है प्रेजेंटेशन की, ठीक है। आप है ना अपने आंसर को कैसे इंप्रूव कर सकते हो, अच्छा कर सकते हो, उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। जब आप ऐसी चीजें लिखते हो ना तो ये टीचर पे बहुत इंपैक्ट डालती है, उसको लगता है कि हाँ यार बच्चे ने आंसर लिख रखा है और बहुत सलीके से लिख रखा है। प्रेजेंटेशन का मतलब तो यही होता है ना। अब आप पहले ही पॉइंट से स्टार्ट करने लग जाओ तो कोई फायदा नहीं होगा, बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि अगर मान लो कोई ऐसा इंट्रो, मतलब इंट्रोडक्शन में अगर हो सके तो डेफिनेशन भी आप लिख सकते हो आप चाहो तो, ठीक है। इससे थोड़ा सा बढ़िया इंपैक्ट पड़ता है टीचर पे। मान लो लेट्स एज्यूम आपसे क्वेश्चन आता है कि फीचर ऑफ फेडरलिज्म ही बताओ, यही क्वेश्चन आ जाता है, तो एक लाइन की डेफिनेशन लिख दो, उसके बाद आप पॉइंट स्टार्ट कर दो। मैं तो यही कहूंगा आपको, ऑल दो अगर मान लो इंट्रोडक्शन ज़्यादा नहीं, एक लाइन का इंट्रोडक्शन काफ़ी होता है, चाहे वो एक लाइन का इंट्रोडक्शन यही लिखोगे ना कि feature of federalism are given below, ये भी इंट्रोडक्शन लाइन चलेगी या डेफिनेशन भी चलेगी, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, वो आप पे डिपेंड करता है कि आप क्या लिखना चाहो। बट आप अगर डेफिनेशन मान लो नहीं आती कोई दिक्कत नहीं है, feature of federalism are given below ऐसे भी लिख सकते हो, बट इंट्रोडक्टर, इंट्रोडक्शन वाली लाइन जरूर लिखनी है। और लाइन लिखने के बाद ये जो होता है ना ये डाल के फिर फर्स्ट पॉइंट से नीचे से स्टार्ट करना है। चलो तीसरा पॉइंट क्या है, यूज सब हेडिंग। सब हेडिंग जरूर बनानी है। जैसे मैंने बोला टीचर के पास क्या होती है, की होती है। की में क्या होते हैं, बिल्कुल कुछ वर्ड्स लिखे होते हैं जो कि टीचर आपके आंसर में ढूंढती है। मैं समझाता हूं कैसे। देखो आ, आपके सामने क्वेश्चन है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन की सीमाओं का वर्णन कीजिए। आपके टीच अब टीचर के पास जो की होती है उसके अंदर क्या क्या लिखा होगा कि दलितों ने पार्टिसिपेट नहीं करा, मुस्लिम ने पार्टिसिपेट नहीं करा, सविनय अवज्ञा आंदोलन में अलग अलग लोगों की अलग अलग आकांक्षाएं थी। और यही अगर आप सब हेडिंग में लिख दे लिख दोगे तो टीचर को लगेगा कि यार इस बच्चे को तो मेन आंसर पता है, तो आगे जो है उसको पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, वो टीचर पहले ही आपको पांच में से पांच नंबर दे के आगे बढ़ जाएगी। यस सर नो। तो हमेशा आपको सब हेडिंग जरूर लिखनी है और सब हेडिंग को अंडरलाइन भी करना है। नेक्स्ट पॉइंट यही है, अंडरलाइन वाला मैं आपको बताऊंगा, बट याद रखना जिस भी क्वेश्चन में, अब कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं आप बोलोगे कि सर सब हेडिंग बनेगी नहीं, कुछ ऐसे क्वेश्चन, हाँ कोई दिक्कत नहीं है। इसमें भी आप देखो मैंने स्टार्टिंग के तीन में सब हेडिंग बनाई है, नीचे में नहीं बनाई।
वैसे तो बन सकती थी नीचे भी, बट अगर सब में आपको बनाने की जरूरत नहीं है, बट जिसमें आपको लगे कि सब हेडिंग बन सकती है उसमें सब हेडिंग बनानी है आपको। यस और नो? ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसमें सब हेडिंग प्यार से बन सकती है तो आपने बनाई, है ना। मान लो क्वेश्चन आता है जलियांवाला बाग के बारे में बताओ, तो इसमें सब हेडिंग नहीं बनेगी तो नहीं बनानी, बट जिसमें बन सकती है उसमें जरूर बनाओ, ठीक है। टीचर की मेहनत कम कर दो ताकि टीचर को ऐसे ढूंढना ना पड़े कि जी कहाँ लिखा है कि दलितों ने पार्टिसिपेट करा, मुस्लिमों ने, है ना। समझ गए ना आप मेरी बात। चलो नेक्स्ट पॉइंट है कि अंडरलाइन जरूर करनी है चीज़ें, ठीक है। अंडरलाइन का क्या मतलब, और अंडरलाइन है ना, देखो जब मैं बोलता हूँ ना बच्चों को अंडर, वो पूरा पेपर ही अंडरलाइन करके आ जाते हैं, ठीक है जी। तो है ना, पहली बात तो अंडरलाइन बेसिकली बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ करनी है अंडरलाइन। मैं आपको बता देता हूँ कैसे। जैसे क्वेश्चन है जलियांवाला बाग का, ठीक है, ये जो रेड रेड दिख रहा है ना, ये आपको अंडरलाइन करना है। अब जलियांवाला बाग का क्वेश्चन आता है तो आप है ना खुद दिमाग में सोचो, अगर टीचर के पास की होगी तो जलियांवाला बाग वाले क्वेश्चन में कौन कौन सी चीज़ें ऐसी है जो टीचर की की में होगी ही होगी। आप खुद सोच के देखो। पहली बात तो है डेट जरूर होगी, अमृतसर, अमृतसर जरूर लिखा होगा, ये जरूर लिखा होगा जनरल डायर ने करवाया था, ये जरूर लिखा होगा कि रॉलट एक्ट के लिए ये आंदोलन वगैरह हो रहा था, और ये भी जरूर लिखा होगा कि मार्शल लॉ लगाया गया होगा, मार्शल लॉ लगाया गया था, और ये भी लिखा होगा कि जनरल डायर ने ये क्यों किया था, ताकि वो नैतिक प्रभाव छोड़ सके हमारे सत्याग्रही हुए। यस और नो? तो बेसिकली आपको खुद देखना है कि आपको क्या पूरा पूरा अंडरलाइन करना, पूरा पूरा अंडरलाइन नहीं करना, ठीक है। कभी कभार क्या होता है, हम भावनाओं में बह जाते हैं, हमको लगता है हमने आंसर लिखा है तो सब कुछ इंपॉर्टेंट है हमारे, तो पूरा देख पूरा पूरा अंडरलाइन नहीं करना। आप है ना बेसिकली जो आपका ऑब्जेक्टिव है ना अंडरलाइन का, वही खराब हो जाएगा आपका अगर आप पूरा पेपर अंडरलाइन करके आ गए। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड अगर एक दो मिस भी हो जाए तो भी कोई बात नहीं है, बट पूरा पूरा अंडरलाइन नहीं कर रहा, पूरा पूरा पॉइंट, पूरा पूरा पूरी पूरी लाइन अंडरलाइन कर रहे हो, ये सही नहीं है। आपको दो तीन वर्ड जो है हर लाइन के अंदर से अगर आपको कुछ इंपॉर्टेंट लगता है तो अंडरलाइन करने हैं, और बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड ही अंडरलाइन करने हैं। आई होप ये बात आपको पता चल गई हो, ठीक है जी। चलो नेक्स्ट पॉइंट है कि use date if you are hundred percent sure. अगर है ना आप किसी डेट के बारे में, मान लो एग्जाम में कोई क्वेश्चन आता है और आपको डेट लिखनी है, और डेट आप खुद से लिख रहे हो, खुद से लिख रहे हो मतलब क्वेश्चन के अंदर डेट ऐसे मेंशन नहीं कर रखी कि डेट बताओ, बट आप लिखना चाहते हो डेट, जैसे जलियांवाला बाग का आता है क्वेश्चन, ऐसे तो जलियांवाला बाग में डेट बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूँ। मान लो खिलाफत का कुछ को, कोई क्वेश्चन आता है, ठीक है, अब खिलाफत कमेटी बनाई गई थी, आपको याद नहीं आ रहा यार खिलाफत कमेटी कहाँ बनाई गई थी, आप बस तुक्का भेड़ रहे हो कि जी नाइनटीन ट्वेंटी लिख देता हूँ, ट्वेंटी वन लिख देता हूँ, ट्वेंटी टू लिख देता हूँ, गलती हो सकती है ना। और याद रखना अगर आपका पूरा पेपर इंग्लिश में हुआ और हिंदी में हुआ और मैथ के एक अलग से डिजिट दिखेगी कि यार इतनी तारीख को, तो टीचर के दिमाग में जाएगा सीधा सीधा और वो डेट देखेगी और गलत लगी तो टीचर का वहां से नेगेटिव इंप्रेशन शुरू हो जाएगा कि यार इस बच्चे ने कोई ना कोई गड़बड़ कर रखी है। अब है ना टीचर थोड़ा फोकस से पढ़ेगी आपका पेपर, यस और नो, आगे वाले क्वेश्चन बहुत फोकस से पढ़ेगी कि यार ये बच्चा जो है वो वैसे तो आंसर सही लिखे हैं बट मेरे को एक बार थोड़ा अच्छे से चेक करना चाहिए, टीचर अलर्ट हो जाएगी। तो टीचर को अलर्ट नहीं करना आपको, अगर आप डेट के बारे में हंड्रेड परसेंट श्योर हो तभी लिखो। जब खिलाफत वाले क्वेश्चन में डेट के बारे में पूछा ही नहीं है, आप आंसर को इंप्रूव करने के लिए लिख रहे हो, तो इंप्रूव करने के लिए सही डेट लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। गलत अगर लग रही है आपको डेट मत लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर गलत, अगर मान लो डेट अगर आप नहीं लिखते ना, तो चलेगा, बट अगर मान लो आपने डेट लिखी और वो गलत हो गई तो क्रॉस पड़ जाएगा, और ये क्रॉस सिर्फ आपकी शीट पे नहीं दिमाग में भी पड़ जाएगा टीचर के कि हाँ जी बच्चे ने यहाँ गलती करी है, अब ये बच्चा जो है आगे भी गलती करेगा, तो टीचर आगे वाला पेपर बहुत अलर्टनेस से चेक करेगी। ठीक है जी, आई होप ये बात आपको क्लियर हो गई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है डोंट ओवरराइट। ठीक है जी, आप दो दो पेज के मतलब आंसर लिख रहे हो, इसका कोई सेंस नहीं बनता बच्चे। ठीक है, आप अगर ट्वेल्थ में होते जहाँ आठ नंबर का क्वेश्चन आता है, वहां पर मैं आपको बोलता कि जी हाँ आपके पास हिस्ट्री है, आठ नंबर का क्वेश्चन है, भर दो, दो पेज तो भरने हैं आपको मिनिमम। बट जब आप टेंथ क्लास में हो, पाँच नंबर का क्वेश्चन आ रहा है मैक्सिमम, तो छः पॉइंट या सात पॉइंट मैक्सिमम लिख दो, इससे ज़्यादा आप क्या लिखोगे। ओवरराइट बिल्कुल नहीं करना। इससे सबसे बड़ी दिक्कत ये होती है कि जो बाकी क्वेश्चन है आपको, आपके जो आप कर सकते हो वो आपके छूट जाते हैं। यस और नो, या उसमें कम आप थोड़ा सा आप अपना एफर्ट डाल पाते हो। मान लो पाँच नंबर का कोई क्वेश्चन है, आपने उसमें इतना टाइम लगा दिया, इतना लिखा उसके अंदर, जिसकी वजह से आप बाकी क्वेश्चन पे फोकस नहीं कर पाए। अरे देखो, चाहे आपका आंसर पाँच नंबर का आप कितना भी बढ़िया लिख लो, पाँच नंबर से ज़्यादा मिलेंगे क्या? नहीं मिलेंगे ना, तो क्यों आप इसमें मेहनत कर रहे हो इतनी? जो रिलेवेंट है उतना ही लिखना है आपको, ठीक है, ताकि पूरा, क्योंकि मैक्सिमम SST में ना सबसे बड़ी दिक्कत ये आती है, मेरे को हमेशा बहुत सारे ऐसे बच्चे बोलते हैं सर पेपर तो ईजी आया था बट लेंथी आया था। अरे लेंथी वेंथी कुछ नहीं होता बच्चे, हम करके नहीं जाते ना, हम ओवरराइट कर देते हैं, उसकी वजह से प्रॉब्लम आती है। दो नंबर के क्वेश्चन में आप बिल्कुल आधा पेज भर रहे हो, तीन लाइन में खत्म करो दो नंबर का क्वेश्चन, ज़्यादा नहीं लिखना होता। ठीक है जी, आई होप ये बात आपको क्लियर हो गई हो। और लास्ट और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपके पेपर में चार चांद लगा देगी, वो ये है कि यूज़ एरो। ठीक है, यूज़ एरो, एरो वगैरह बनाने का ट्राई करना है। मेरे कहने का मतलब क्या, देखो मैंने जब शुरुआत करी थी तो मैंने आपको क्या बोला था, ऐसा पेपर लिखना है ताकि टीचर के लिए चेक करना आसान हो जाए। अब मैं इसका एक एग्जाम्पल देता हूँ, ठीक है। मान लो क्वेश्चन आता है एग्जाम के अंदर कि ये बताओ कि जो हमारी on the basis of ownership है, स्वामित्व के आधार पर जो हमारी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है वो कितने टाइप में डिवाइड है। आपको पता है प्राइवेट है, निजी जिसको बोलते हैं, पब्लिक है, उसके बाद कोऑपरेटिव है और जॉइंट है। ठीक है, अब है ना आप क्या करोगे, यहाँ पर लिखोगे प्राइवेट, फिर लिखना डेफिनेशन, फिर लिखोगे पब्लिक, फिर लिखना डेफिनेशन, फिर लिखोगे कोऑपरेटिव, फिर लिखना डेफिनेशन, फिर पेज पलटोगे, लिखोगे फिर जॉइंट, है ना, यही करोगे आप। बट मैं आपको बोलूँगा ये करने से पहले ना आप एक ऐसी चीज़ करो जिससे टीचर को ये भरोसा हो जाए कि बच्चे को आंसर तो आता है, अब बस इंग्लिश चेक करनी है उसकी कि इंग्लिश में उसने आंसर को अच्छे से लिखा नहीं लिखा। वो क्या करना है आपको, यहाँ पर लिखना है कि manufacturing industry on the basis of ownership, चार एरो डालने हैं। क्या करने हैं, चार एरो डालने हैं। यहाँ पर लिखना है जी क्या, पब्लिक, यहाँ लिखना है प्राइवेट, यहाँ लिखना है कोऑपरेटिव, यहाँ लिखना है जॉइंट, ताकि टीचर को लगे कि हाँ जी बच्चे को आंसर आता है। अगर यहाँ पर टीचर ने देख लिया, बिल्कुल स्टार्टिंग में ही देख लिया कि यहाँ पर उसने सही लिखा है, इसका मतलब टीचर को क्लियर हो गया, बच्चे को आंसर आता है, बस उसकी इंग्लिश चेक करनी है। यस सर नो। एक और एग्जाम्पल देता हूँ और ये बिल्कुल दिखाता हूँ कि जैसे मान लो वाला क्वेश्चन आता है कि लिबरल जो लोग थे ना उनकी क्या क्या डिमांड थी। मैं चाहता बिल्कुल अच्छे से ये पॉइंट्स में अच्छे से पॉइंट में लिख देता पहले पॉलिटिकल, बट मैंने पहले टीचर को क्लियर कर दिया है कि जी आंसर तो अपने को आता है, डिमांड लिखी, तीन एडो डाले कि पॉलिटिकल डिमांड है, इकोनॉमिकल डिमांड है, सोशल डिमांड है। अब टीचर को ये भरोसा है कि जी हाँ बच्चे को आंसर आता है।
यस और नो। अब टीचर जो है वो सिर्फ और सिर्फ आपकी इंग्लिश चेक करेगी और पॉइंट चेक करेगी और आपको मार्क्स दे देगी। बट टीचर को ये क्लियर हो गया कि जी इस बच्चे के मार्क्स तो अच्छे ही बनेंगे, क्यों? क्योंकि इस बच्चे ने पहले ही आंसर क्लियर कर दिया है। यस और नो। आपको बेसिकली टीचर को यही शो करना है कि जी आंसर तो अपने को आता है, अब इंग्लिश चेक कर लो आप मेरी, बस। समझ गए ना आप मेरी बात? आई होप ये बात आपको क्लियर हो गई हो। यही सारी की सारी चीज़ें जो है वो आपको एग्जाम में अच्छे से याद रखनी है, इंप्लीमेंट करनी है। देखो मैं आपको साफ बताता हूँ, ये चीज़, ये वीडियो देखने से कुछ नहीं होगा। अगर आपने इस चीज़ को एग्जाम में इंप्लीमेंट कराना तभी इसका अच्छे से फ़ायदा होगा, तो इंप्लीमेंट करो। मैं आपको बोलूँगा कि मान लो आपको कोई क्वेश्चन जो है आप रिवाइज वगैरह कर रहे हो तो एक दो क्वेश्चन लिख कर देखना। आप जब एक दो क्वेश्चन इस तरीके से लिख कर देखोगे ना तो आप अच्छे से अच्छे से सारी की सारी चीज़ें क्लियर कर पाओगे। आई होप ये बात आपको क्लियर हो गई हो, ठीक है। बाकी जैसे मैंने बताया कि जो हमारे आ, मतलब पहली बात तो ये है कि मैं बहुत सारे चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर चुका हूँ, सबका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मैं दिखा भी देता हूँ मेन point study वाले चैनल पर। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इतिहास के, भूगोल के, अर्थशास्त्र के, लोकतांत्रिक के, same for English medium students, history के, जियोग्राफी और इकोनॉमिक्स और सिविक्स, सबके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर चुका हूँ। सबके, सबका जो लिंक है ना वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट बात यह है कि जो हमारा व्लॉगिंग चैनल है, ठीक है, Bharat Kumar Khorwal का, बेसिकली यहाँ पर जो है मैं लाइव वगैरह ले रहा हूँ, ओके। ऐसे तो लाइव मैं मेन point study पे लेता हूँ, बट यहाँ पर भी लाइव वगैरह ले रहा हूँ ताकि जो आपके डाउट वगैरह है सॉल्व कर सकूँ, ठीक है। और यहाँ पर MCQ की मैराथन भी करेंगे। और एक और चैनल है वैसे तो हमारा मेन पॉइंट टेक वाला, बेसिकली मैं वहाँ पर ये बताता हूँ कि एक स्टूडेंट अर्न कैसे कर सकता है, एनिमेशन वीडियो फ़ोन से कैसे बनाकर यूट्यूब पे अपलोड करके अर्न कैसे कर सकता है, वेबसाइट कैसे बना सकते हो आप फ्री में, वेबसाइट से अर्निंग होती है नहीं होती, आप दूसरे की वीडियो यूट्यूब पे कॉपी करके कैसे अर्न कर सकते हो, ये सारी की सारी चीज़, फ़ोन से एनिमेशन वीडियो कैसे बना सकते हो, वाइट बोर्ड एनिमेशन वीडियो कैसे बना सकते हो, ये सारी की सारी चीज़ें मैंने बताई है। तो मेन पॉइंट टेक पे एग्जाम खत्म होने के बाद मेन पॉइंट टेक पे आना, बातचीत करेंगे कि आपको अपना जो समर वेकेशन है उसमें क्या क्या चीज़ें करनी है, क्या चीज़ें सीखनी है, एडिटिंग, एनिमेशन, है ना, जो भी कोर्सेज़ वगैरह सारी बताऊंगा। और फ्री कोर्सेज़ होंगे, मतलब जो भी मैं आपको सोर्स बताऊंगा वो फ्री वीडियो ही होगी, जिसको देखकर आप एनिमेशन वगैरह बनाना या कुछ भी चीज़ जो है सीख सकते हो, ठीक है। चलो बाकी मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। अलग अलग चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।